हेलो दोस्तों, Success Arrow यूट्यूब चैनल में आज एक नए वीडियो के साथ फिर से मैं हाजिर R GAUR। पिछले वीडियो तक हमने पढ़ा था गारसा दत्तासी से लेकर के रामचंद्र शुक्ल के हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा तक होते हुए नगेंद्र तक का सफ़र। आज हम पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य पुस्तकें जो अक्सर विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रथम श्रेणी हिंदी व्याख्याता भर्ती परीक्षा, द्वितीय श्रेणी और कॉलेज लेक्चरर जैसे एग्जाम में काफ़ी इम्पोर्टेंट, पर इसको हम उतना रोचक तरीके से नहीं पढ़ पाते हैं। मैं बहुत प्रयास कर रहा हूँ कि इसको रोचक तरीके से आप लोगों तक प्रस्तुत करूँ। हिंदी साहित्य का इतिहास, आप सभी जानते हैं कि हिंदी साहित्य का जो इतिहास पुस्तक है वो नगेंद्र और रामचंद्र शुक्ल दोनों के द्वारा लिखा गया हिंदी साहित्य का इतिहास। हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास, यहाँ मैं कुछ ट्रिक्स बताता जाऊंगा, आप लोग उसको ध्यान से सुनें और वापस उसी तरह से रिवाइज करें। हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास जो किशोरीलाल गुप्त ने लिखा है, ध्यान दें उस वीडियो में जब पहला वीडियो और दूसरा वीडियो हमने पढ़ा था जिसमें इतिहास लेखन की परंपरा में हमने गारसा दत्तासी और ग्रियर्सन, गारसा दत्तासी ने जो इस्तवार दला लिटरेचर इंडो हिंदुस्तानी पुस्तक लिखी थी और ग्रियर्सन ने the modern vernacular literature of Hindustan, इन दोनों का अनुवाद हुआ था। गारसा दत्तासी के द्वारा लिखे गए हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ को लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने और ग्रियर्सन द्वारा लिखे गए modern vernacular literature of northern Hindustan ग्रंथ का अनुवाद किशोरी लाल गुप्त ने किया था और उन्होंने उस ग्रंथ को पहला यानी प्रथम हिंदी साहित्य का इतिहास माना है। तो हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास किशोरी लाल गुप्त के द्वारा लिखा गया इतिहास ग्रंथ। उसके बाद में हिंदी साहित्य का बृहत इतिहास जो दस भागों में है, ये नगेंद्र द्वारा है। तो ये दो जानकारियां तो सभी को होती है कि हिंदी साहित्य का इतिहास नगेंद्र और शुक्ल दोनों के द्वारा है और हिंदी साहित्य का बृहत इतिहास ये नगेंद्र के द्वारा है। तो प्रथम शब्द याद रखना है किशोरीलाल गुप्त। इसके बाद में देखते हैं हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। ये सभी जानते हैं कि हमारे ऐसा पौराणिक जो प्रसंग है उनमें ये कहा जाता है कि भगवान शंकर ने जब गणेश जी का मस्तक काट दिया था और उसके बाद में हाथी का मस्तक जो है वो भगवान गणपति के लगाया था, तो ये प्रथम वैज्ञानिक आविष्कार था, ऐसा माना जाता है। तो वैज्ञानिक शब्द गणपति के साथ जोड़ना है, प्रथम शब्द किशोरीलाल गुप्त के साथ, हिंदी साहित्य का अतीत, ये विश्व जो है वो एक दिन अतीत बन जाएगा। सभी वस्तुएं इस विश्व के अंदर जो स्थित है वो क्षणभंगुर है, जो आज है वो कल नहीं रहेगी, इसलिए वो अतीत बनेगा। पिछले वीडियो में पढ़ा था रामालोचना दो खंडों में, रामालोचना दो खंडों में। तो रामकुमार वर्मा का हिंदी साहित्य का इतिहास जो है वो आलोचनात्मक इतिहास वाला है। तो प्रथम जो है वो किशोरी है, वैज्ञानिक जो आविष्कार है वो गणपति का है, अतीत इस विश्व को बनना है। रामालोचना अर्थात रामकुमार वर्मा का हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। प्रत्येक ट्रिक का थोड़ा बहुत अपवाद होता है, कहीं आप ये नहीं सोच लें कि रामालोचना से हम रामकुमार वर्मा ही क्यों करें, रामचंद्र शुक्ल भी तो दिमाग में आ सकता है। तो इतनी बेसिक जानकारी तो होनी चाहिए कि शुक्ल के द्वारा लिखा गया जो है वो हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक है। हिंदी साहित्य इतिहास दर्शन, तो ध्यान रखें दर्शन करने के लिए विशेष प्रकार के लोचन होने चाहिए, दर्शन करने के लिए विशेष प्रकार के लोचन होने चाहिए, तभी आप किसी भी का दर्शन कर सकोगे जब आपके पास विशेष प्रकार के लोचन हो, अर्थात विलोचन। हिंदी साहित्य का आदिकाल ये हमने पहले पढ़ा था, हजारी की आदि विकास की भूमिका। अगर आप फिर से उसको देखना चाहें तो मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले चलता हूं, जहां हमने ये पढ़ा था कि हजारी प्रसाद द्विवेदी की हजारी प्रसाद की भूमि आदि का विकास, ये इनका क्रम है और ये इनकी तीन पुस्तकें हिंदी साहित्य की भूमिका। आदि का अर्थ है हिंदी साहित्य का आदिकाल और विकास का अर्थ है हिंदी साहित्य का, सॉरी, हिंदी साहित्य उद्भव विकास, हिंदी साहित्य उद्भव एवं विकास। तो ये वो पुस्तक है तीनों जिनकी अपन बात कर रहे थे अभी कि ये तीन ग्रंथ जो है वो ये है हिंदी साहित्य का विकास। वापस वहीं लौटते हैं जहां हम इतिहास ग्रंथों की बात कर रहे हैं। इसके बाद में ये जो तीन पुस्तकें क्रम से और तीनों याद होनी चाहिए, हजारी प्रसाद द्विवेदी की भूमि आदि का विकास, इसमें यदि का शब्द आ जाता है हिंदी साहित्य का उद्भव एवं विकास, तो फिर वो उदय नारायण तिवारी है। तो का उद्भव, इसको किस तरह से याद रखना है, हिंदी साहित्य का उद्भव।
उसी तरह से हिंदी साहित्य का उदय, हिंदी साहित्य का उद्भव, हिंदी साहित्य का उदय, और यदि का शब्द बीच में नहीं है तो वो हजारी प्रसाद द्विवेदी की है। हिंदी साहित्य का आधुनिक इतिहास अज्ञेय, ये बात सही है कि हिंदी साहित्य के साथ साथ आधुनिकता का भी ध्यान रखें। सही, सही से तात्पर्य सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। तो ये बात सही है कि हिंदी साहित्य के ज्ञान के साथ साथ आधुनिकता का भी ध्यान रखें। ये आधुनिक शब्द और हिंदी साहित्य शब्द बहुत परेशान करेंगे, अभी आप देखेंगे। आधुनिक यदि पहले है, यदि आधुनिक पहले और फिर हिंदी साहित्य शब्द है तो वो है कृष्ण और शंकर दोनों का। वापस देखें, हिंदी साहित्य के साथ आधुनिकता का ये तो सही अज्ञेय, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। यदि आधुनिक पहले और बाद में हिंदी है तो कृष्ण शंकर शुक्ल, तो ये भी ध्यान रखें। आधुनिक साहित्य बिल्कुल छोटा सा नाम, जहां आधुनिक शब्द भी है और छोटा सा नाम है, तो छोटा तो नंदू का नाम है, नंदू जो सबका छोटा सा बंधु है, आधुनिक साहित्य नंदूलाल वाजपेयी। आधुनिक हिंदी साहित्य का और विकास साथ में और है, ये है जो कृष्ण का लाल है। कई लोग कहते हैं साहब मेरे लाल ने तो बहुत विकास किया है, तो लाल ने विकास किया है आधुनिक समय में, तो जहाँ आधुनिक भी आता है विकास भी आता है, वो श्री कृष्ण लाल। बहुत जो, अ, सुधी, अ, पाठक या स्टूडेंट हैं वो इस चीज़ का महत्व जानते हैं कि ये किस तरह से इतिहास ग्रंथ अक्सर आते हैं और मेरिट बनाते हैं ऐसे क्वेश्चन। आधुनिक साहित्य की प्रवृत्तियाँ, प्रवृत्तियाँ तो उसकी होती है जिसका नाम होता है, जिसकी प्रवृत्तियाँ अच्छी होती है उसका नाम भी होता है, जिसकी प्रवृत्तियाँ होती है उसका नाम भी होता है। तो इस बात को ध्यान रखिए, प्रवृत्तियाँ नामवर सिंह। हिंदी साहित्य, फिर एक छोटा सा नाम, एक तो आया था आधुनिक साहित्य, आधुनिकता के साथ नंदू। हिंदी साहित्य छोटा सा नाम, बहुत धैर्य वाले व्यक्ति हैं जिन्होंने एक छोटा सा नाम रखा, धैर्य का मतलब धीरेन्द्र वर्मा। हिंदी साहित्य इतिहास के सिद्धांत शिव कुमार सिंह, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है। राधा वल्लभ संप्रदाय सिद्धांत साहित्य विजेंद्र स्नातक, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है। जो महत्वपूर्ण है उनकी तरफ अपन बढ़ते हैं। राजस्थानी साहित्य की रूपरेखा, राजस्थानी भाषा और साहित्य, राजस्थानी पिंगल साहित्य, हिंदी काव्य धारा, ये एक इम्पोर्टेंट है। आप यहाँ इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर के कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, कमो-, कमेंट अवश्य लिखें ताकि आपके सुझाव हमें पता लगे किस तरह से वीडियो में क्या चेंज होना चाहिए। इसलिए आप सभी लोगों से इस अपेक्षा के साथ कि आप कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर कमेंट लिखेंगे। आगे देखें हिंदी काव्य धारा, इसमें एक शब्द धारा, और धारा कैसे होती है? धारा होती है ऐसी।
एक श्रृंखला की तरह जिसको हम बोलते हैं सांकल, तो ये धारा जो है वो इस सांकल यानी राहुल सांकृत्यायन, हिंदी काव्य धारा राहुल सांकृत्यायन, इस तरह से सांकल बनाए। हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, संवेदना उस व्यक्ति में होती है जो साक्षात राम के स्वरूप जैसा होता है। तो हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास राम स्वरूप चतुर्वेदी। कविमाला कालिदास त्रिवेदी इतना महत्वपूर्ण नहीं है, कालिदास हजारा कालिदास त्रिवेदी की है, ये इम्पोर्टेंट तो है लेकिन नाम से याद रह जाता है। कालिदास हजारा कालिदास त्रिवेदी, जिसमें 212 कवि और हज़ार कविताओं का संग्रह है। कुछ बातें महत्वपूर्ण अपने आप हो जाती है। 212 कवि, यदि कई बार टिपिकल क्वेश्चन बनता है और जब पूछा पूछा जाता है तो इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। कालिदास हजारा में कुल कितने कवियों को स्थान दिया गया? 212 कवि। यही वो चीज़ें होती है जो हट करके अपनी तैयारी होती है और जिससे कॉन्फिडेंस आता है, और यही हट करके तैयारी जो होती है वो हमें कहीं ना कहीं आगे ले जाती है। कई बार इस तरह के दो चार क्वेश्चन जब आ जाते हैं और वही हमें बहुत आगे ले जाते हैं। हिंदी साहित्य की कहानी, साहित्य की भी भला कोई कहानी हो सकती है क्या? पर जनाब मचल गए, प्रभाकर जो माचवे है वो मचल गए कि मुझे तो हिंदी साहित्य की कहानी सुननी है। इस तरह से प्रभाकर माचवे हिंदी साहित्य की कहानी। इसके बाद में जो आगे हैं उनमें से जो महत्वपूर्ण है फिर वो है हिंदी के मुसलमान कवि। क्या अनूठा संगम है, एक तरफ गंगा है और एक तरफ मुसलमान है। ऐसा संगम हमारे देश में, हमारी संस्कृति, समाज सभी जगह हो, ऐसी हम उम्मीद करते हैं कि मुसलमान कवि और लिखने वाले गंगा प्रसाद से हैं। हिंदी वीर काव्य टीकम सिंह तोमर, वीर व्यक्ति के तो टीका लगा दो जब वो युद्ध भूमि में जाता है, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है। भाषा और साहित्य श्याम सुंदर दास काफ़ी महत्वपूर्ण है। भाषा और साहित्य श्याम सुंदर दास। उत्तरी भारत की संत परंपरा परशुराम जी संत थे ही, चैतन्य संप्रदाय उसका साहित्य प्रभुदयाल मित्तल, अब तो चेत जाओ, रीति काव्य की भूमिका नगेंद्र की सभी जानते हैं। हिंदी भाषा और उसके साहित्य का विकास, हिंदी भाषा और उसके साहित्य का विकास हरियोध। ध्यान रखें, पिछली बार थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था ये श्री कृष्ण लाल, यहाँ भी हमने विकास शब्द पढ़ा था कि साहब मेरे लाल ने तो खूब विकास किया, लेकिन कब? आधुनिक समय में, जिसका तात्पर्य ये है कि आधुनिक हिंदी साहित्य का विकास, ये जो पुस्तक है ये श्री कृष्ण लाल की है। तो इस तरह से एक एक जो ग्रंथ है उनको तैयार करते रहें। हिंदी साहित्य का पुस्तक के रूप में सबसे बड़ा इतिहास रमाशंकर शुक्ल रसाल, ये बात भी पिछले कुछ वीडियो में पढ़ी जा चुकी है कि हिंदी साहित्य का पुस्तक के रूप में सबसे बड़ा जो इतिहास ग्रंथ है वो रमाशंकर शुक्ल रसाल सबसे विशाल, एक पुस्तक के रूप में सबसे बड़ा। मैं वापस जितनी भी जो ट्रिक है मैंने बताई है उनको मैं बिना बोले उन पर मार्क कर रहा हूँ। देखिए आप कितनी याद कर सक कर सकते हैं या आपने कितनी याद कर ली, आपके जहन में कितनी है, कितनों को आप रिवाइज कर सकते हैं, कितने ऐसे नाम हैं जो अब तक आपके, कितने ऐसे ट्रिक हैं जो आपके माइंड में अभी भी है और किस तरह से रिवाइज होना चाहिए। मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप स्वयं को ये देखना है और जो आवश्यक है ट्रिक हैं उन पर मैं ये कर रहा हूँ। मैंने सबसे पहले जो वृहत ये प्रथम शब्द था उस पर किया था, किशोरी पर किया था, ग्रियर्सन के इतिहास ग्रंथ को इन्होंने प्रथम बताने वाले किशोरीलाल गुप्त। फिर उसके बाद में वैज्ञानिक शब्द को किया था, गणपति से क्या संबंध है, प्रथम वैज्ञानिक आविष्कार, हाथी के मस्तक को लगाना, अतीत ये संपूर्ण विश्व बन जाएगा, आलोचना रामकुमार रामालोचना, दर्शन वही कर सकता है जिसके विशेष प्रकार के लोचन हो, हजारी के भूमि आदि का विकास, इसका मतलब ये भूमि आदि और विकास, ये तीनों शब्द विकास कब, जब यहाँ डॉट डॉट हो, लेकिन जब का शब्द आ जाता है तो वही जो पुस्तक है वो उदय नारायण तिवारी की हो जाएगी। ये का आते का उदय, माफ कीजिएगा ये ऊपर वाला का, ये का उदय। हिंदी साहित्य और आधुनिक दोनों बातें जब आ जाती है तो सही बात है। और आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास जो है वो कृष्ण शंकर शुक्ल, आधुनिक पहले और हिंदी साहित्य बाद में, जब दो बातें आ गई तो दो तरह के लोग, कृष्ण और शंकर। आधुनिक साहित्य छोटा सा नाम एक तो नंदू का, एक छोटा सा नाम और है जो धैर्य रखने वाले धीरेन्द्र वर्मा का। जब आधुनिक शब्द पहले आ जाता है और साथ में विकास है तो कृष्ण के लाल। आधुनिक साहित्य की प्रवृत्तियां, जो नाम वाला व्यक्ति है वही उसकी प्रवृत्तियां होती है। और उसके बाद में जो महत्वपूर्ण है वो इधर से कुछ बातें हमने पढ़ी थी। एक तो हिंदी काव्यधारा जो सांकल के समान राहुल सांकृत्यायन, एक कहानी के लिए मचल गए प्रभाकर माचवे, और जो मुसलमान कवि हैं वो है गंगा प्रसाद सिंह हैं। इस तरह से आप इन इतिहास ग्रंथों को याद कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। आगे के वीडियो में हम पढ़ेंगे आदिकाल, यहाँ से हम हिंदी साहित्य के इतिहास का विधिवत आरंभ करेंगे, जहाँ हम पढ़ेंगे कि आदिकाल में कि हिंदी का प्रथम कवि, हिंदी के आदिकाल का नामकरण, रीतिकाल का नामकरण, आधुनिक काल का नामकरण, फिर उसके बाद में अपभ्रंश साहित्य, फिर अपभ्रंश प्रभावित हिंदी साहित्य और उसके बाद में हिंदी साहित्य। इस तरह से हम ट्रिक से हिंदी साहित्य को अपनी मुट्ठी में करेंगे। धन्यवाद।